कैसे हो भाई प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है, आप सभी का वेलकम है आज के इस बहुत ही शानदार से सेशन में। क्लास लेट हुई उसके कारण है हमारे स्टूडियो में लाइट का ना आना, इन्वर्टर पे केवल क्लास चल रही है, भयानक गर्मी है, भयानक गर्मी, इतनी भयंकर गर्मी है इस वक्त, तो केवल और केवल इन्वर्टर से काम चल रहा है, तो गर्मी में वैसे ही माहौल गड़बड़ है, है ना। बट चलिए, आप सभी का स्वागत है, आप सभी को नमस्ते, नमस्कार। सोनम जी, स्वीटी, पिंकी, वंदना, बहुत सारे दोस्त जुड़ चुके हैं। आप लोग जान रहे हैं हम लोग एनसीईआरटी को पढ़ रहे हैं और नई और पुरानी, ये नई एनसीईआरटी है, पुरानी एनसीईआरटी, दोनों के चैप्टर्स को क्लब करके हम लोग पढ़ा रहे हैं। और आज आपके लिए एक बड़ी अच्छी जानकारी है कि जो CTET के पेड कोर्सेज पे पहले जो डिस्काउंट चला था, अब वो डिस्काउंट दोबारा से शुरू हो गया है। यानी अब आपको जो CTET का ये जो कोर्स है मात्र कितने मिल रहा है, सेवन सेवन नाइन में मिल रहा है आज रात बारह बजे तक और कल तक। तो भाई आप सेवन सेवन नाइन में पेड कोर्स के बैच को फ़ायदा उठा लीजिए। ये मेरा नंबर है, इस नंबर पे कॉल कर लीजिए। सेवन सेवन नाइन का आज आपको CTET का कोर्स मिला है, डिस्काउंट चल रहा है ctet sst के कोर्स पे। ये मेरा मोबाइल नंबर है, इस नंबर पे कॉल करके सीधा कोर्स परचेज कर सकते हो, क्योंकि ये कोई साधारण कोर्स नहीं है। मैं आपको बता दूं कि यह कोर्स, यहाँ डेट गलत डली हुई है, ये मार्च में स्टार्ट हुआ था, सत्ताईस मार्च को स्टार्ट हुआ था मेरा ये बैच। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इसमें सौ घंटे से भी ज़्यादा की आपको रेगुलर क्लास पढ़ा रहा हूँ, ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन के सभी पीवाईक्यू इंक्लूड कर रहा हूँ और छठवीं से आठवीं तक की एनसीईआरटी पूरी पढ़ा रहा हूँ, प्लस पैडागोजी की स्पेशल क्लास करा रहा हूँ, प्लस पैडागोजी की स्पेशल क्लास करा रहा हूँ। तो ये बैच आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, आप इस बैच को परचेस कर लीजिए। ठीक है भैया, चलो स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करेंगे आज की क्लास को। बहुत बढ़िया बैच है, paper two total live batch है। स्टार्ट करेंगे नौवे क्वेश्चन के साथ में। ये क्वेश्चन मैंने कल कराया था चैप्टर नंबर दो क्लास सेवन्थ की एनसीईआरटी का, वहां से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। चैप्टर नंबर बताएंगे, इस तरीके से इसको लेकर के फटाफट से चलेंगे। ठीक है भैया, कह रहा है पहला क्वेश्चन कि गंगई कोंड चोलपुरम की स्थापना निम्न में से किस चोल शासक के द्वारा की गई थी? Gangaikonda Cholapuram was established by which of the following Chola rulers? तो गंगई कोंड चोलपुरम की स्थापना मैंने आपको कल पढ़ाया भी था कि राजेंद्र प्रथम के द्वारा की गई थी गंगई कोंड चोलपुरम। और ये जो मंदिर है मैंने आपको बताया था कि ये गंगई कोंड चोलपुरम मंदिर है, इस बात को ध्यान रखना, इस बात को समझने की कोशिश करना। ये कौन सा मंदिर है भैया? तो ये वाला जो मंदिर है ये, ये गंगई कोंड चोलपुरम का ही मंदिर है, इस बात को याद रखना। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस, ये चैप्टर नंबर दो से रिलेटेड क्वेश्चन है। अभी चैप्टर नंबर तीन आगे बढ़ाएंगे। कल मैंने आपको क्वेश्चन नंबर दस करा दिए थे ना चैप्टर नंबर दो में, क्लास सेवन्थ की हिस्ट्री में, तो आज ये उसी के आगे के क्वेश्चन है, फिर हम लोग चैप्टर नंबर तीन में इंक्लूड हो जाएंगे। कह रहा है व्यापारियों के संघ को चोल काल में नगरम कहते थे तथा ये शहर के अंदर प्रशासनिक कार्य करते थे। यह चोल काल के स्थानीय सुशासन की जानकारी उत्तर मेरूर से, उत्तर मेरूर अभिलेख से प्राप्त होती है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है? उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है, इसके बारे में आपको जवाब देना होगा। इसके बारे में आपको जवाब देना होगा। उपयुक्त में से कौन सा कथन जो है क्या हो जाएगा भैया? सत्य हो जाएगा। बोले भैया, तो याद रखना सबसे महत्वपूर्ण बात, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो सी इसका सही कथन हो जाएगा कि चोल काल के जितना भी चोल काल का जो स्थानीय सुशासन है उसकी जितनी भी हमको जानकारी मिलती है, ध्यान रखना वो हमको कहाँ से जानकारी मिलती है? तो ये हमको उत्तर मेरूर से प्राप्त अभिलेख से मिलती है। किससे भैया? उत्तर मेरूर के अभिलेख से हमको प्राप्त होती है, इस बात को याद रखना। किससे प्राप्त होती है भैया? उत्तर मेरूर अभिलेख से हमको जानकारी प्राप्त होती है। और और अगर अच्छा उत्तर मेरूर अभिलेख को किसने लिखवाया था? ध्यान रखना परांतक प्रथम के द्वारा। परांतक प्रथम, तो परांतक प्रथम ने उत्तर मेरूर अभिलेख को लिखाया था। इससे हमको चोल काल के स्थानीय सुशासन की जानकारी और जो है प्राप्त होती है, ध्यान रखना, इस बात को ध्यान रखना। और ये मिला कहाँ से है? ये तमिलनाडु के चिंगलपुट जिले से प्राप्त हुआ है, ये भी ध्यान रखना। तो ये तमिलनाडु के चिंगलपुट जिला, चिंगलपुट, चिंगलपुट जिला, तो तमिलनाडु का चिंगलपुट जिला है, वहां से ये प्राप्त हुआ, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, और व्यापारी संघ को नगरम कहते थे और ये शहर के अंदर प्रशासनिक कार्य भी करते थे, यह बात भी बिल्कुल सत्य है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है भैया। चलिए आगे बात करेंगे। अब चोल साल को थोड़ा सा समझना है हमको, जैसे प्रशासन के बारे में हमको कहाँ से जानकारी प्राप्त होती है? उत्तर मेरूर अभिलेख से। उत्तर मेरूर अभिलेख से प्राप्त होता है कि जो किसानों की बस्तियां जो थी जो उर कहलाती थी, तो हमको क्या जानकारी प्राप्त होती है उत्तर मेरूर अभिलेख से? कि किसानों की बस्तियां उर कहलाती थी, किसानों की बस्तियां उर कहलाती थी, उर कहलाती थी। अच्छा, सिंचित खेती के साथ, सिंचित खेती के साथ समृद्ध हो गई थी, ध्यान रखना। यानी सिंचित खेती के साथ जो किसानों की बस्तियां समृद्ध हो गई थी, जिनका पैसा अच्छा आ गया था, उनको क्या कहा जाता था भैया? उनको उर कहा जाता था। उनको क्या कहा जाता था भैया? उनको उर कहा जाता था। अच्छा, उर जैसी बस्तियां जिस क्षेत्र में होती थी, उर जैसी बस्तियां जिस क्षेत्र में होती थी, इस तरह के गांव के समूह को नाडु कहते थे। इस तरह के गांव के समूह को क्या कहते थे भैया? तो इस तरह के गांव के समूह को हम लोग याद रखना नाडु कहते थे। क्या कहते थे भैया? नाडु कहते थे, ध्यान रखना। तो इस तरह के गांव के समूह को क्या कहते थे भैया? नाडु कहते थे, इस बात को ध्यान रखना। बात क्लियर है? अच्छा, ग्राम परिषद और नाडु न्याय करने और कर वसूलने जैसे कई प्रशासनिक कार्य करते थे जो नाडु हैं, है ना। अच्छा, वेल्लाल जाति के धनी किसानों को केंद्रीय चोल सरकार की देखरेख में नाडु के कामकाज में अच्छा खासा नियंत्रण हासिल था। उनमें से कई धनी भूस्वामियों को चोल राजाओं ने सम्मान के रूप में मोवेंद बेलन, मोवेंद वेलन यानी तीन राजाओं को अपनी सेवाएं प्रदान करने वाला वेलन या किसान या अरैयार जिसको प्रधान कहते हैं जैसी उपाधियां दी, जैसी उपाधियां दी और उन्हें केंद्र में महत्वपूर्ण राजकीय पद सौंपे गए, उन्हें केंद्र में महत्वपूर्ण राजकीय पद सौंपे। और इसको कहानी को थोड़ा समझना, जब हम लोग संगम साहित्य की बात करते हैं या जब हम लोग तमिल क्षेत्र की बात करते हैं तो उस तमिल क्षेत्र में कई प्रकार के लोगों के समूह आते हैं। उनमें से एक होता है वेललाल या वेलल्ला जिसको कहते हैं, ध्यान रखना। यहाँ जो लिखा है ना कि वेललाल जाति के धनी किसान, तो ये सवाल ही पेपर में पूछा जाता है कि वेललाल किसको कहते हैं, तो धनी किसान या बड़े भूस्वामी जो होते हैं उनको वेललाल कहते हैं। अब जैसे आज मोदी सरकार है तो जो मोदी सरकार भी बड़े धनी लोगों को, जैसे अडानी है, है ना, अंबानी है, बिरला है, टाटा है, या जितने लोग हैं इन, इनको तमाम इनकी सहूलियत के हिसाब से चीज़ों को रखा जाता है, क्योंकि भाई ये बड़े लोग हैं, ये चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं, तो इनको अपने सॉफ्ट कॉर्नर में रखना पड़ता है। तो ऐसी उस समय राजा भी बड़े बड़े भूमि स्वामी जो लोग थे उनके पास बड़ी बड़ी भूमियां हैं, धन उनके पास बहुत ज्यादा, ऐसे लोगों को अपने सॉफ्ट कॉर्नर में राजा रखते थे। और इसलिए ध्यान रखना, इसलिए नाडु जो काफी गांव था बड़ा उर बस्तियों का, और उर किसको कहते हैं, काफी ऐसी बस्तियां जो सिंचित भूमि के कारण बहुत समृद्ध हो गई थी, तो वहां से टैक्स वसूलने के लिए, वहां से कर वसूलने की जिम्मेदारी भी किसको दे दी जाती थी, वेललाल को दी जाती थी। अच्छा, वेललाल धनी किसान होते थे, ध्यान रखना, वो अपने नाडु समूह में उनके नियंत्रण है, बोलो हाँ कि ना, तो राजा उसी से कह दे रहा है कि आप टैक्स वसूल लीजिए। बदले में राजा उस वेललाल को ही, उस वेललाल जैसे ही धनी, बड़े धनी भूस्वामियों को अरैयार, जिसका अर्थ होता है प्रधान जैसी उपाधियां सौंप देता था, या उसको मुवेंद वेलन कह देता था। मुवेंद वेलन का अर्थ क्या है, तीन मुखिया परिवारों को सेवाएं प्रदान करने वाला। और तीन मुखिया परिवार राजा कौन सा है, चेर, चोल और पांड्य, उनको सेवाएं प्रदान करने वाला। वेलन का अर्थ क्या होता है, किसान होता है, ध्यान रखना। वेलन का अर्थ क्या होता है भैया, किसान होता है। हम जब पढ़ते हैं तो आसान लगता है, जब मॉक देते हैं तब कठिन लगता है। ऐसा क्यों सर जी? क्योंकि आपने थ्योरी को ढंग से नहीं पढ़ेंगे। मॉक में हमेशा दिक्कत जब होती है जब आप थ्योरी नहीं पढ़ेंगे। इस तरीके से देखिए, जैसे ये चीजें मैं आपको समझा रहा हूं तो ये चीज आपको समझ में आ रहा है ना कि अरैयार किसको कहते हैं, मुवेंद्र वेलन किसको कहते हैं, तीन राजाओं को अपनी उपाधि जो है कि सेवाएं प्रदान करने वाला किसान किसको कहते हैं, वेललाल जाति क्या होती है, नाडु क्या होता है, उर क्या होता है, इन सबको जब पढ़ेंगे तो ठीक हो जाएगा। ठीक है, अच्छा वैसे ध्यान रखना, एक बात बहुत स्पष्ट क्लियर मैं आपको बता दूं कि ये इस तरीके से पूरा कंटेंट, ये पूरी थ्योरी इस तरीके से आपको पढ़नी पड़ेगी, है ना। एक बात तो ये होगी, लेकिन अब दूसरी बात भी समझो, लेकिन एक दूसरी बात भी समझो, इसी तरीके से, इसी तरीके से अगर आप चाहते हो ना कि ये सारी चीजें एकदम से आपको थ्योरी के फॉर्मेट में, अरे।
इसी तरीके से अगर आप चाहते हो ना ये सात।
ठीक है, अगर ये पूरी चीज आप चाहते हो कि चीजें थ्योरी के फॉर्मेट में आपको मिले, ध्यान रखना, तो थ्योरी के फॉर्मेट में कैसे मिलेगी? जैसे देखो, ऐसा नहीं कि मैंने पहले से लिख के रखा है, यही चीज पेड बैच में पढ़ा रहा हूं। देखो यही चीज पेड बैच में पढ़ा रहा हूं। ये आज की क्लास का कंटेंट है, ये आज की क्लास का कंटेंट है वेलल्ला। तो बड़े भूस्वामी धनी किसानों को वेल्लाल कहा जाता है। इस वर्ग के लोगों को राजा अक्सर प्रधान या अरैयार जैसी उपाधियां देते थे। ये मैंने पेड बैच के बच्चों को ऐसे लिख लिख करके पढ़ाता हूं और पूरे उनके नोट्स बनवाता हूं। वेल्लाल के अलावा उड़वार, जो साधारण हलवाओं को उड़वार कहा जाता था, या कडेशियार या अदमई किसको कहते थे, ये देखो। प्लस पुहार क्या था, पांड्यों की राजधानी मदुरै क्या थी, ये मुवेंदार शब्द का अर्थ क्या होता है, तीन मुखिया परिवार, चेर, चोल और पांड्य कौन थे, इनके बारे में पूरा मैंने आपको पढ़ाया, ध्यान रखना। दो प्रमुख केंद्र थे पुहार। प्लस इसके अलावा जो 1800 साल पहले तमिल प्रसिद्ध महाकाव्य शिल्पाधिकारम, जिसकी रचना इलांगो अदिकल ने की, जिसमें कोवलन की कहानी दे रखी है। प्लस 1400 साल पहले जिस मड़ मेकलई की रचना हुई, जिसकी रचना शीतले सत्यनारायण ने की, जिसमें कोवलन और माधवी की बेटी की कहानी है। ये पूरी थ्योरी, वेलन का शाब्दिक अर्थ किसान होता है, ये सब मैं थ्योरी इस तरीके से अपने विद्यार्थियों को पढ़ा भी रहा हूँ पेड बैच में। तो आप सभी से भी मैं बस यही कहना चाहूंगा, आप सभी भी चाहें तो पेड बैच में जुड़ सकते हैं, आप सभी भी चाहें पेड बैच में जुड़ सकते हैं। ये नंबर नोट कर लीजिए, eight seven five five two three eight five double zero. इस नंबर पे कॉल करके, इस नंबर पे कॉल करके भैया आप अपने कोर्स को परचेज कर लीजिए। इस नंबर पे व्हाट्सएप पर मैसेज कर देना, इस नंबर पर व्हाट्सएप पर क्या कर देना भैया, मैसेज कर देना, तो हमारी टीम आपको लिंक भेज देगी। क्या भेज देगी? हमारी टीम आपको लिंक भेज देगी पेड कोर्स की, तो वहां से आप पेड कोर्स में जुड़ सकते हो। रोजाना लाइव होती है मेरी क्लास शाम को दो से तीन बजे तक पर डे। चलो जी, तो ये तो रहा एक बेसिक प्रमोशन, बाकी आपकी मर्जी है। ठीक है भैया, आगे बात करेंगे, आगे बात करेंगे। तो ये बात आपकी समझ में आई कि नहीं, ये बताएं यहाँ पे। चलो नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट, ठीक है। अच्छा, हमने आपसे इसमें और क्या कहा, हमने देखा कि चोल साम्राज्य के प्रशासन में ब्राह्मणों को समय समय पर भूमि अनुदान या ब्रह्मदेय प्राप्त हुआ। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ब्रह्मदेय किसको कहते हैं, ध्यान रखना, ब्रह्मदेय किसको कहते हैं, ध्यान रखना, तो ब्राह्मणों को समय समय पर जो भूमि अनुदान जो प्राप्त हुआ उसको हम क्या कहते हैं भैया, तो ध्यान रखना, तो उसको हम क्या कहते हैं भैया, उसको हम लोग ब्रह्मदेय कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्रह्मदेय कहते हैं। परिणाम स्वरूप कावेरी घाटी और दक्षिण भारत के दूसरे हिस्से में ढेरों ब्राह्मण बस्तियां अस्तित्व में आ गईं। प्रत्येक ब्रह्मदेय की देखरेख में प्रमुख ब्राह्मण भूस्वामियों की एक सभा होती थी। ये सभाएँ बहुत कुशलतापूर्वक काम करती थी। इनके निर्णय शिलालेखों में प्राय मंदिरों पत्थरों की दीवारों पर ब्यौरे पर दर्ज किए गए थे। नगरम के नाम से ज्ञात व्यापारियों के संघ भी अक्सर शहरों में प्रशासनिक कार्य संपन्न करते थे। हमने क्या कहा? नगरम के नाम से ज्ञात व्यापारियों का संघ भी, नगरम के नाम से ज्ञात व्यापारियों का संघ भी यहाँ पे रहता था। प्लस मैंने क्या होता है कि ये शहरों में रहते थे। कहाँ रहते थे ये? शहरों में रहते थे। यही सवाल पेपर में पूछा गया, ध्यान रखना। ठीक है, मैंने क्या कहा कि तमिलनाडु के चिंगलपुट ज़िले के उत्तर मेरूर से प्राप्त अभिलेख, तमिलनाडु के चिंगलपुट ज़िले से प्राप्त जो है उत्तर मेरूर अभिलेख है, ध्यान रखना। क्या हो जाएगा? उत्तर मेरूर अभिलेख है, ध्यान रखना। इस बात का विस्तार है कि ब्राह्मणों की सभा का संगठन कहता, ध्यान रखना। ठीक है भैया, चलिए बताओ, एक एक पॉइंट समझ में आ गया कि नहीं आ गया बताओ भैया। ठीक है, ओनली एसएसटी का बैच नहीं है भैया, कंप्लीट ही आपको बैच मिलेगा। ठीक है भैया, चलिए। अच्छा, उत्तर मेरूर के अभिलेख से हमको क्या जानकारी प्राप्त होती है? उत्तर मेरूर के अभिलेख से हमको जानकारी प्राप्त होती है कि जो सभा होगी, जो सभा की सदस्यता कौन ले सकता है, तो सभा की सदस्यता के लिए इच्छुक लोगों को ऐसी भूमि का स्वामी होना चाहिए जहाँ से भू राजस्व वसूला जाता है। तो इच्छुक लोगों को ऐसी भूमि का स्वामी होना चाहिए जहाँ से क्या होता है भैया, जहाँ से भू राजस्व वसूला जाता है। जहाँ से क्या हो सकता है भैया, जहाँ से भू राजस्व वसूला जाए, जहाँ से भू राजस्व वसूला जाए, इस बात को ध्यान रखना। ठीक है, ठीक है। चलिए दूसरी बात, उनकी उम्र 35 से 70 के बीच होनी चाहिए। उम्र, उनकी उम्र कितनी होनी चाहिए? 35 से 70 के बीच होनी चाहिए। उन्हें वेदों का ज्ञान होना चाहिए। उन्हें क्या होना चाहिए? उन्हें वेदों का ज्ञान होना चाहिए। प्रशासनिक मामलों की अच्छी जानकारी होनी चाहिए, ईमानदार होने चाहिए। पिछले तीन सालों में किसी समिति का सदस्य रहा है तो किसी और समिति का सदस्य नहीं बन सकता, ध्यान रखना। यदि कोई यदि कोई पिछले तीन सालों में किसी समिति का सदस्य रहा है तो वह किसी और समिति का सदस्य नहीं बन सकता, तो वह किसी और समिति का सदस्य नहीं हो सकता। जिसने अपने या सगे संबंधियों के खाते जमा नहीं कराए हैं तो वह चुनाव नहीं लड़ सकता, अर्थात सदस्य नहीं बन सकता है। अभिलेखों में राजाओं और शक्ति संपन्न पुरुषों के बारे में जानकारी तो मिलती है, लेकिन यह जानना खासा मुश्किल है कि साधारण मर्दों और औरतों का जीवन इन राज्यों में कैसा था। अब ध्यान रखना मेरे दोस्तों, आप सभी लोग सिवाय कमेंट करने के अलावा दूसरा कोई काम नहीं कर सकते हो। क्यों कह रहा हूँ मैं इस बात को ध्यान रखना। मैं तो आपको इतनी गहराई बढ़ा रहा हूँ, लेकिन कुछ बकलोल कहीं के वो आपस में अपनी बकैती करते रहेंगे, ध्यान रखना। मुझे उनसे खैर मतलब नहीं है, भगवान सब देख रहा है, उनका हिसाब किताब, उनका लेखा जोखा पेपर में हो जाएगा। जिस दिन वो पेपर में बैठेंगे तो उनको ये याद होगा कि जिस दिन अनुपम इतना गहराई में पढ़ा रहा था, एकदम तन्मयता के होकर पढ़ा रहा था, उस दिन हम बकैती कर रहे थे, हम आपस में बातचीत कर रहे थे, चैट कर रहे थे। तो आपका जवाब आपको आपके पेपर में मिलेगा, मुझे देने की जरूरत नहीं है। लेकिन ध्यान से समझो, ध्यान रखना, यहाँ पे ये वाला सवाल कि भाई उत्तर मेरूर अभिलेख से वहां के बड़े किसान कैसे थे, राजा कैसा था, ये जानकारी हमको प्राप्त होती है। लेकिन याद रखना वहां पे साधारण मर्द और औरतों का जीवन कैसा था, इस बात की जानकारी हमको कहां से प्राप्त होती है? तो इस बात की जानकारी प्राप्त होती है ध्यान रखना पेरिया पूर्णम से। किससे भैया? पेरिया पूर्णम से हमको जानकारी प्राप्त होती है, जो एक तमिल करती है, जो एक तमिल करती है, ध्यान रखना। जो क्या हो जाएगा भैया? जो एक तमिल करती है पेरिया पूर्णम। क्या हो जाएगा भैया? जो एक तमिल करती है, ध्यान रखना, जो एक तमिल करती है पेरिया पूर्णम, उससे हमको जानकारी प्राप्त होती है। उससे हमको क्या होती है भैया? उससे हमको ध्यान रखना जानकारी प्राप्त होती है, इस बात को नोट करना। ठीक भैया, समझ में आया कि नहीं आया बताओ, समझ में आया कि नहीं आया? और यही बात पेपर में पूछेगी, ध्यान रखना। ठीक है, तो साधारण मर्दों और उसमें क्या हो जाएगा, उसमें बताया गया कि अडनूर की सरहदों पर, अडनूर वहां पे जगह है, सरहद मतलब बाउंड्री में, पुरानी छाजनों वाली छोटी छोटी झोपड़ियों में पटा पड़ा पुलाया। पुलाया क्या होता है? एक ऐसा समूह जिसे ब्राह्मण और वेल्लाल प्रतिष्ठित समाज के बाहर मानते थे। तो पुलाया मतलब क्या है? कोई नीची जाति हो सकती है जिसको ब्राह्मण लोग, और बेल्लाला कौन है? बड़े भूसामी लोग जिसको समाज से बाहर मानते थे। तो पुलाया लोग वहां पे रहते थे, ध्यान रखना, अपने छोटे छोटे अपना जो है कि और सब लोग वहां पे रहते, ध्यान रखना, मुर्गी उर्गी पालते थे, इन सब चीजों के बारे में उसके बारे में बताया गया, ध्यान रखना। और पुलाया और पुलैया है ना, एक ही चीज है, ठीक है, और ठीक है, तो ये जानकारी हमको प्राप्त होती है। अब ये बात मैं क्यों कह रहा हूं, ध्यान रखना। अब अगर आप थोड़ा सा देखेंगे, अगर आप थोड़ा सा देखेंगे तो यहां देखना, मैंने ना ये पिछले साल वाला जो पेपर है, ये जो पिछले साल वाला जो पेपर हुआ ध्यान रखना, मैं आपको दिखाऊं इस वाले पेपर को, ध्यान रखना, ये पिछले साल वाला पेपर है और इसका उत्तर नहीं मिला था लोगों को, ढूंढे लोगों को इसका उत्तर नहीं प्राप्त हुआ था कि इस उत्तर का क्या करना है। लोग इधर उधर, क्योंकि ये पुरानी एनसीईआरटी में था, ये नई एनसीईआरटी में नहीं है, पेरिया पूर्णम को जो है नई एनसीईआरटी से हटा दिया गया, ध्यान रखना। ये पिछले वाला 21 जनवरी वाला पेपर है और मैं 21 जनवरी वाले पेपर के बारे में अगर बताऊं तो ये देखो गधे हो, ये देखो जो बकैती करते हो ना फालतू में, ये वाला सवाल देखो, ध्यान रखना, ठीक है। तो कह रहा है पेरिया पूर्णम एक तमिल करती है, हमें किसके बारे में जानकारी देती है? तो साधारण पुरुषों और महिलाओं के बारे में जानकारी प्राप्त होती है, ध्यान रखना, ठीक है भैया, इसके बारे में जानकारी प्राप्त होती है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है भैया। चलिए क्लियर बताओ, समझ में आया कि नहीं? तो यही सवाल पढ़ाया हुआ पेपर में आया, ध्यान रखना, पढ़ाया हुआ पेपर में आया हुआ, इस बात को ध्यान रखना।
भाई कोई भी पेड बैच ना लेना, रेगुलर नहीं होता है, होता भी है दो दो दिन में एक बार तो बार पचास मिनट, कोई मत लेना पेड बैच। सर यहाँ रेगुलर रहते हैं पर पेड में नहीं रहते हैं, कोई भी क्लास रेगुलर नहीं है। भाई तेरे बस की बात नहीं है अनुराग प्रसाद, हमें रोकना तेरे बस की बात नहीं है। गलत जगह आकर के कमेंट कर दिया, गलत जगह आकर के कमेंट कर दिया, तेरी औकात से बाहर की बात है कि तू हमारे पेड बैच रुकवा ले। हमारे पेड बैच तो पर डे एक एक डेढ़ डेढ़ लाख के बिकते हैं, लाखों के बिक रहे हैं भाई, तेरी औकात से बाहर है भाई अनुराग प्रसाद, तेरी औकात से बाहर है ना, तू नहीं रोक सकता इस बात को, ठीक है। चल आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, तेरी बस की बात नहीं है, तेरी औकात से बाहर की बात है, ठीक है। और हो सके तो अपना पढ़ ले ताकि तेरा CTET का पेपर पास हो जाए, नेता नगरी ना कर, ठीक है, वरना यहाँ से भी ब्लॉक कर दूंगा तो यहाँ से भी जाएगा, है ना। बेवकूफ कहीं का। इस इस बेवकूफ को, इस बेवकूफ को, नालायक को ये सोचो कि कल मैंने यूट्यूब पे पढ़ाया था कि कल जब मैं छुट्टी पे था तो यूट्यूब पे भी नहीं पढ़ाया, पेड बैच में भी नहीं पढ़ाया, है ना। कल यूट्यूब पे तो रिकॉर्डेड क्लास चला दी थी ना, जिसका नाम ही क्या था, रिवीजन क्लास। लेकिन जिस आदमी की बुद्धि ही निम्न स्तर की हो, उससे उम्मीद क्या की जा सकती है, ठीक है भैया। खैर चलिए, ऐसे नमूने बहुत देखे मैंने, ठीक भैया। जिनको पढ़ना है वो पढ़ेंगे। पेरिया पूर्णम तमिल कृति हमें किसके बारे में जानकारी देती है? साधारण पुरुषों और महिलाओं के बारे में जानकारी देती है। ये सवाल पेपर में पूछा गया इक्कीस जनवरी वाले में, और हमें बस प्रश्न था इस चीज के भैया कि ये प्रश्न हमारे पढ़ाए हुए कंटेंट में से आया है, ये प्रश्न हमारे पढ़ाए हुए कंटेंट में से आया है। बाकी ऐसे नमूने दुनिया में बहुत घूमते रहते हैं, ठीक है भैया। चलो आगे बात करेंगे। क्या नाम क्या था इसका, क्या नाम था इसका, कहाँ गया, अनुराग प्रसाद, अच्छा बढ़िया, ठीक है भैया, क्लियर है। आगे बात करेंगे। मेरा बस इतना कहना है कि रेगुलर किया जाए। तुझसे पूछ के पढ़ाऊंगा क्या बेवकूफ कहीं के, तुझसे पूछ के पढ़ाऊंगा है? तू मुझे सैलरी दे रहा है क्या? तूने मुझे खरीद लिया है क्या गधे कहीं के जो मैं तुझसे पूछ के पढ़ाऊंगा? हैं? चल तुझे यहां से भी हटा देता हूं परमानेंट यूट्यूब से, मत पढ़। मुझे ऐसा, मुझे निम्न स्तर का बालक कोई चाहिए नहीं जिसकी सोच ही नीची हो, ठीक है भाई। नाम अनुराग है और राग तेरे ऐसे बिल्कुल। चोल काली निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार करिए, बताइए भैया, बताइए भैया।
कह रहा है चोल काल के बारे में, चोलकालीन मंदिर आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र थे, ये सही बात है बिल्कुल। मंदिर हमेशा ऑलवेज आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र होते हैं। मंदिर के साथ जुड़े शिल्पों में सबसे विशिष्टता कांस्य प्रतिमा बनाने का काम चोलों के बारे में तो विशेष तौर से था, कांस्य प्रतिमा वहां की ध्यान रखना। चोल कांस्य प्रतिमा संसार के सबसे उत्कृष्ट प्रतिमा में गिनी जाती है, ये भी सही बात है। कौन सा कथन सत्य भैया? तीन, एक दो तीन, एक दो तीन ध्यान रखना, एक दो तीन ध्यान रखना, एक दो तीन ध्यान रखना, ठीक है भैया, एक दो तीन, ठीक है भैया। चलिए ठीक है, आगे चलें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अभी पढ़ाया था। अगला क्वेश्चन, चोल काल के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करिए भैया, करिए विचार भैया, क्या इसका उत्तर हो जाएगा? ठीक है, चोल काल में किसानों की बस्तियों को उर कहा जाता था, जो कि सिंचित खेती के कारण बहुत समृद्ध हो गई थी, सही बात है। गांव के समूह को नाडु कहा जाता था तथा नाडु न्याय करने, कर वसूलने जैसे प्रशासनिक कार्य करते थे। और इन्हीं नाडुओं में से कुछ बड़े भूस्वामी को क्या कहते थे? वेलला कहते थे। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? तो पहला और दूसरा दोनों कथन क्या हो जाएंगे? सही हो जाएंगे। पहला और दूसरा दोनों कथन क्या हो जाएंगे भैया? सही हो जाएंगे, ध्यान रखना, ठीक है भैया। चलिए आगे चलें। तेरहवां सवाल कह रहा है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है भैया बताओ। तो यहाँ पर कुछ भूमि के प्रकार दे रखी हैं और यहाँ पर कुछ विशेषताएं दे रखी हैं। ये मैंने एनसीईआरटी से क्वेश्चन बनाया, ध्यान रखना, ये मैंने एनसीईआरटी से क्वेश्चन बना हुआ, ध्यान रखना, भूमि के प्रकार और विशेषता। तो भूमि के प्रकार में अगर हम बात करेंगे, ध्यान रखना यहाँ पे तो वेलन वगाई, ब्रह्मदेय, साला भोग, पल्लिचंद्रम और तिरुन मटुक्कनी, तिरुन मटुक्कनी ध्यान रखना। तो बताओ इसका जवाब क्या हो जाएगा, इसका उत्तर क्या हो जाएगा भैया, बताओ फटाफट से, बताओ फटाफट से भैया। आगे चले तो देखो भैया सुमेलित नहीं है। देखो अगर आप इसमें एक देखना चाहो कि पल्लिचंद्रम जो है वो मंदिर को उपहार में दी गई भूमि थी, ध्यान रखना ये बात गलत हो जाएगी। पल्लिचंद्रम जैन संस्थानों को दान में दी गई भूमि को कहते हैं। पल्लिचंद्रम किसको कहते हैं भैया? पल्लिचंद्रम जो है जैन संस्थानों को दान में दी गई भूमि को कहते हैं। जैन संस्थानों को, जैन संस्थानों को दान में दी गई भूमि, दान में दी गई भूमि को कहते हैं, ध्यान रखना पल्लिचंद्रम। बात तिरुनमटुक्कनी की करेंगे, ध्यान रखना, तो तिरुनमटुक्कनी हो जाएगा, ध्यान रखना, या तिरुनमटुक्कनी का एक दूसरा नाम हो जाएगा देवदान हो जाएगा, जो मंदिरों को उपहार में दी गई भूमि को कहते हैं। तिरुनमटुक्कनी को क्या कहते हैं? इसी को कहते हैं देवदान कहते हैं, ध्यान रखना। और एक इसको कहते हैं ये मंदिरों को उपहार में दी गई भूमि को कहते हैं। मंदिरों को, मंदिरों को उपहार में दी गई भूमि को कहते हैं, मंदिरों को उपहार में दी गई भूमि को कहते हैं, ध्यान रखना। तो ना तो चौथा सही है ना पांचवा सही है। साला भोग विद्यालय के रखरखाव के लिए दी गई भूमि थी, सही बात है। ब्रह्मदेय ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि थी, सही बात है। वेलन बगाई गैर ब्राह्मण भूस्वामी को दिन में दी गई भूमि थी, सही बात है। एक दो तीन सही है, चार पांच सात सही मूल्य नहीं, तो इसका सूत्र क्या हो जाएगा? चौथा और पांचवा। क्या हो जाएगा भैया? चौथा और पांचवा। अब देखो, अब देखो मैं तो भाई देखो खुला चैलेंज करता हूं कि कोई आकर के चीजों को देख ले। क्यों? अब आपने देखा कि ये वाला सवाल मैंने आपको कराया, ये वाला सवाल मैंने आपको कराया, ध्यान रखना ये वाला इस तरीके से क्वेश्चन जो है पेपर में बन जाता है। ये मैंने मॉडल पेपर आपका बनाया हुआ है ना। लेकिन अब ध्यान रखना, लेकिन ध्यान रखना अगर हम बात करेंगे भैया इसी सवाल के पैटर्न पर ऑनलाइन में सवाल पूछा गया, ध्यान रखना ऑनलाइन में सवाल पूछा गया, ध्यान रखना। क्या पूछा गया? देखो ये वाला सवाल ध्यान रखना पेपर में पूछा गया 2 फरवरी 2023 के पेपर में, 2 फरवरी 2023 के पेपर में ध्यान रखना। जी सर मॉडल पेपर में है सोनम, मॉडल पेपर में ये वाला क्वेश्चन होगा जो पेपर में पूछा गया, ध्यान रखना। ठीक है, अब ये बताओ ठीक है, 2 फरवरी 2023 में चोल साम्राज्य की भूमियों के संदर्भ में निम्नलिखित का मिलान का कीजिए, तो इस सवाल पूछा गया। तो हमने आपको क्या बताया, देवदान या इसी को हम क्या कहते हैं, तिरुनमटुक्कनी। तो देवयान या तिरुनमटुक्कनी क्या होगा भैया, जो मंदिर को उपहार में दी गई भूमि को कहते हैं। सी का चार किसमें दे रखा है, तो सी का चार या तो इसमें दे रखा है या सी का चार इसमें दे रखा है। दूसरी बात, साला बुक किसको कहते हैं भैया, किसी विद्यालय के रखरखाव के लिए दान में देगी भूमि को। बी का तीन किसमें दे रखा है, तो बी का तीन इसमें दे रखा है। अतः इसका उत्तर क्या हो जाएगा, दूसरा इसका ऑप्शन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, दूसरा इसका ऑप्शन हो जाएगा। ऐसे उत्तर हो जाता है। इन सवालों को किया जाता है, जो चीज आपको याद है उससे, जो चीज आपको याद है उससे किया जाता है। अब ये चीज आपको याद थी हो गया है ना, तो 2 फरवरी 2023 में ये वाला सवाल आपको समझ में आ गया, क्योंकि पल्ले चंद्रम क्या हो जाएगा, जैन संस्थान को दान में दी गई भूमि, सही बात है। सालाभो किसी विद्यालय के रखरखाव के लिए दी गई भूमि है। देवदान ऐसे को कहते हैं, तिरुनमटुकनी कहते हैं, जो मंदिर को उपहार में दी गई भूमि कहते हैं। जबकि वेल्लन बगाई क्या होता है, तो वेल्लन बगाई होता है ध्यान रखना गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि, गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि ध्यान रखना, गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि ध्यान रखना, ठीक है भैया, इस बात को ध्यान रखना। जबकि जबकि एक और इसमें ऑप्शन में नहीं है जो मैंने पिछले क्वेश्चन कराया था अभी, क्या, ब्रह्मदेय। तो ब्रह्मदेय क्या है, तो ब्रह्मदेय क्या है, ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि। तो ब्राह्मणों को, ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि, उपहार में दी गई भूमि क्या कहलाएगा भैया, ब्रह्मदेय कहलाएगा। याद रख लेना, बताओ, याद रख लेना, ठीक है भैया। सर जी ये क्वेश्चन याद हो गया है अच्छे से, तो ये क्वेश्चन पेपर में भी आएगा, ध्यान रखना, ये क्वेश्चन पेपर में भी आएगा, इस बात को याद रखना, ठीक है भैया। चलो समझ में आए कि नहीं, आगे बढ़े भैया, समझ में आए कि नहीं, आगे बढ़े। एक बार यस लिख दो, हाँ सर समझ में आ गया, आगे बढ़ो, यस सर लिख दो एक बार, एक बार सभी लोग यस सर लिख दो तो मजा आ जाएगा, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया, आगे चलेंगे। ये क्वेश्चन इस प्रकार के क्वेश्चन पेपर में आते हैं, ध्यान रखना। भूमि के प्रकार, तो चोल अभिलेखों में भूमि की विभिन्न कोटियों का उल्लेख है, किसमें भैया, चोल अभिलेखों में। ये सब जानकारी चोल अभिलेखों में तो प्राप्त हो रही है। जैसे वेलन वगाई क्या होता है, तो हमने क्या कहा भैया, वेलन वगाई क्या होता है भैया, तो हमने कहा कि गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि वेलन वगाई। ब्रह्मदेय या ब्रह्मदेय ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि। साला भोग किसी विद्यालय के रखरखाव के लिए दी गई भूमि। देवदान या तिरून म टुक्कनी मंदिर को उपहार में दी गई भूमि। जबकि पल्लचंद्रम जैन संस्थानों को दान में दी गई भूमि। इतनी प्रकार की भूमि दान में दी जाती थी, जिनका जानकारी हमको, जिनकी जानकारी हमको चोल अभिलेखों से प्राप्त होती है, याद रखना। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? अगर समझ में आ गया भैया तो फटाफट से एक बार कमेंट में SST by Anupam sir लिख दीजिए।
एक बात सभी लोग कमेंट में लिख देंगे भाई SST by Anupam sir, proper तरीके से एकदम ब्रांड बना देना sst by Anupam sir. मतलब मेरा एक बस ये ख्वाब है कि बालक अगर संपूर्ण भारत की बात कर रहा हूं मैं, अगर संपूर्ण भारत में, विशेष तौर से CTET का उत्तर भारत में बोलबाला है, हिंदी माध्यम में पढ़ाता हूं, संपूर्ण उत्तर भारत में, संपूर्ण उत्तर भारत में अगर एसएसटी कोई भी बालक अगर पढ़ना चाह रहा है CTET के लिए, तो बस उसके जहन में एक ही नाम आना चाहिए, sst by Anupam sir. इतनी मेहनत और, लेकिन ये नाम ऐसे नहीं बनेगा, इसके लिए और हार्डवर्क की जरूरत है और, और मेहनत की आवश्यकता है। मैं और मेहनत करूंगा, बस रिजल्ट आप सभी लोग दे दो एक बार, रिजल्ट आप सभी लोग दे दो। साठ में से पचास प्लस नंबर, साठ में से पचास प्लस नंबर एसएसटी में आपको लेकर के आने, बस इतना मन में अपने मन में बिठा लो कि साठ में से पचास प्लस नंबर लेकर के आने, एकदम से ध्यान रखना, ठीक है भैया, इस बात को याद रखना, ठीक है भैया। चलो जी, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, आगे चलें, आगे चलें, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है निम्न में से किस राजवंश ने धनी भूस्वामियों को मुवेंद वेलन, मुवेंद वेलन और अरैया, जिसका अर्थ शाब्दिक अर्थ क्या होता है प्रधान, जैसी उपाधियां प्रदान की। तो मुवेंद वेलन या अरैयार जैसी उपाधियां किसने प्रदान की हैं? चोल वंश के राजाओं ने, चालुक्यों ने, राष्ट्रकूट ने या पांड्य ने? ध्यान रखना। सर जी मेरे को पूरी यूट्यूब पे आपकी एसएसटी क्लास ही समझ आती है, thank you. Okay Anju Shivaji, बहुत बहुत धन्यवाद। सर सीजी सेट और CTET का पेपर एक ही दिन को है, समझ नहीं आ रहा है क्या करूं, सात को है, ऐसा कैसे हो सकता है? दोनों पेपर एक दिन कैसे हो सकते हैं भाई? तो आपको पता है किसने भैया? चोल राजाओं ने। क्या भैया? चोल राजाओं ने, ठीक है। चलो जी, तो अब तक तो रहा चैप्टर नंबर दो, अब हम आएंगे चैप्टर नंबर तीन पर आ जाएंगे। चैप्टर नंबर तीन क्या है? दिल्ली के सुल्तान, दिल्ली के सुल्तान, चैप्टर नंबर तीन। अब तक हमने क्या पढ़ा दिए और ये पढ़ के आ रहे हैं इस चार बजे वाली क्लास में। इस चार बजे वाली क्लास में क्लास सेवंथ हिस्ट्री के एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं, जिसके अंदर का चैप्टर नंबर तीन है। पहला चैप्टर और दूसरा चैप्टर मैंने आपको करा दिया, उस पर जितने भी एमसीक्यू बन सकते हैं वो करा दिए, प्लस जितने भी एनसीईआरटी के क्वेश्चन है वो मैंने आपको करा दिए, ठीक है भैया। और बाकी फिर से आपको याद दिला दूं, CTET को चाहे कैसे भी पढ़िए, चाहे यूट्यूब से पढ़िए, चाहे पेड में पढ़िए, ये आपकी कॉल भी है, ये आपको समझ में आना चाहिए। थ्योरी पढ़िए, कंटेंट पढ़िए, या फिर केवल PYQ पढ़िए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, या केवल एमसीक्यू पढ़िए, जैसा आपको मन कर रहा है वैसे आप पढ़िए, बस CTET का पेपर पास करिए। क्यों? क्योंकि याद रखना, अगर CTET का पेपर पास नहीं हुआ, अगर CTET का पेपर पास नहीं हुआ तो भूल जाना कि आप इनमें से किसी भी नौकरी में सेलेक्ट हो पाओगे। और जो टाइटल लगता है ना सरकारी अध्यापक, सरकारी अध्यापक या अध्यापिका, तो सरकारी अध्यापक या अध्यापिका जो नाम के पीछे लगता है ना भैया, गवर्नमेंट टीचर, तो ध्यान रखना ये नहीं लग पाएगा। गवर्नमेंट टीचर जो नाम लगता है ना, ये बड़ी बात है। मेरी वाइफ जो है वो गवर्नमेंट टीचर है भाई साहब, यहीं सीतापुर में पोस्टिंग है उनकी, है ना, हम लखनऊ के पास जिला पड़ता है सीतापुर, वहां मैं रहता हूँ, तो वो गवर्नमेंट टीचर है। सच कहूँ ना, मतलब मुझे तो चलो प्राइवेट सेक्टर में काम करते करते इतने साल हो गए पढ़ाते पढ़ाते, तब लोग मुझे इतना सम्मान देते हैं, लेकिन जब उनसे लोग मिलते हैं, कोई भी रिश्तेदार है कुछ भी है कि अच्छा भाई अनुपम तो तुम्हारी वाइफ गवर्नमेंट टीचर है, अरे यार बहुत अच्छी बात है यार, बहुत मेहनत की होगी यार, आ, अपनी वाइफ को बोलो ना थोड़ा सा यार हमारे बच्चों को बोले, बच्चे अर्थात मतलब बुजुर्ग लोग कहते हैं कि उनकी जो घर की बहुएं हैं, बच्चे हैं, उनके बेटा बेटी हैं जो बी एड बी टी सी किए हुए हैं, तो वो कहते हैं कि अरे यार उनको बोलो ना, अपनी वाइफ को बोलो ना थोड़ा गाइड करें कैसे पेपर पास किया। क्योंकि भाई उत्तर प्रदेश में जब जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ भर्ती निकली थी है ना, और एक उनहत्तर हज़ार भर्ती निकली थी, लास्ट वाली शायद उनहत्तर हज़ार थी दो हज़ार अठारह वाली, उसमें उनका सिलेक्शन हुआ था उसमें। तो भाई उन्होंने CTET पेपर पास किया, फिर उत्तर प्रदेश का यूपी टेट का पेपर पास किया, फिर उन्होंने सुपर टीटी की भर्ती दी, उसका पेपर पास किया। तो ये सब पेपर केवल बातों से थोड़ी ना पास होते, इसके लिए उन्होंने पढ़ाई की होगी। तो वही बात मैं आपको थोड़ा सा, ये बात मैं आपको थोड़ा सा मोटिवेशन आपके अंदर लाने की कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़ा सा मोटिवेशन लाइए, सोच के देखिए कि सरकारी टीचर का मामला अलग है। सुबह आराम से बढ़िया आठ नौ बजे, सुबह नौ बजे जॉब पे आना, दो बजे वापस आ जाना, सैलरी को बढ़िया उत्तर प्रदेश में साठ पैंसठ हजार रुपये बढ़िया सैलरी है, एकदम बढ़िया हैंडसम सैलरी है। बात हैंडसम सैलरी की भी नहीं है, बात यह भी है कि अब आप गुरु बनते जा रहे हैं, टीचर बनते जा रहे हैं, थोड़ा एक अलग प्रकार का है, तो चीजों में इस प्रकार की मेहनत करिए, है ना भैया, इस प्रकार ध्यान रखना। यूट्यूब पे आपको पता है मैं इस तरीके से पूरे चैप्टर वाइज एमसीक्यू करा रहा हूँ, यूट्यूब से खूब पढ़िए। नहीं है पेड बैच में पढ़ा रहा हूँ, पेड बैच में, पेड बैच में समय समय पर डिस्काउंट दे देता हूँ। जैसे मैंने आज आपको डिस्काउंट दे दिया है कि मेरा जितना भी कोर्स है वो सेवन सेवन नाइन का चल रहा है, एसएसटी का बढ़िया कोर्स है जिसमें बाकी के टीचरों की रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपको मिल जाएंगी। ये नंबर है eight seven five five two three eight five double zero. Specially S S T live पढ़ाई जाएगी इसमें आपको, है ना भैया। और टाइमिंग भी बता दे रहा हूँ दो से तीन। और जो एक बेवकूफ अभी कमेंट कर रहा था कि रोजाना लाइव नहीं पढ़ाते, अब कभी कभी तो मुझे भी काम पड़ जाता ना, मैं भी आदमियों को रोबोट तो नहीं भाई, भाई मेरा भी घर परिवार है, कभी कभी क्या हो जाता है काम पड़ जाता है तो उस दिन क्लास नहीं होती है, है ना भैया। तो बस चीजों को मस्त पढ़ी पढ़िए, ऑफर बढ़िया तरीके से आपके लिए चल रहा है। इस नंबर पर कॉल करिए, अपने कोर्स को परचेस कर लीजिए। सौ घंटे से भी ज्यादा की रेगुलर क्लासेस में है, ध्यान रखना, ये मेरा बैच है। बाकी आगे बढ़ते हैं, दिल्ली के सुल्तान से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे। दिल्ली के सल्तनत के शासकों के वंश को सही कालानुक्रम में व्यवस्थित करिए, सही कालानुक्रम में व्यवस्थित करिए भैया, बताइए भैया, ठीक है। चलिए रंजना यादव के वैकेंसी आएंगी ही नहीं तो सरकारी नौकरी कहां से। रंजना देखो, हमें ना जीवन में सकारात्मक रहना चाहिए, जीवन में थोड़ा सा पॉजिटिव रहने की कोशिश करो।
आप ध्यान रखना, स्थिति परिस्थिति कैसी भी हो, स्थिति कैसी भी हो, हमेशा अपने आप को मजबूत रखो, अपने आप को मजबूत, अपने आप को मजबूत रखो। कायरों जैसी बात मत किया करो। क्यों? मान लेता हूं कि भर्ती नहीं आ रही है, मान लेता हूं कि भर्ती नहीं आ रही है, ये पूरा बिहार राज्य सोच रहा था, पूरा बिहार राज्य सोच रहा था कि भर्ती नहीं आएगी। पांच लाख से भी ज्यादा पदों पर भर्ती कर ली लोगों ने, एक लाख अभी और निकालने वाले, पांच लाख से ज्यादा पदों पर भर्ती हुई। जो कायर लाख टाइप के लोग थे ना कि भर्ती नहीं आ रही तो तैयारी क्यों करें, वो सब फेल हो गए। बिहार में एस्टेट जो पेपर होता है नौ से दस के लिए, ग्यारह से बारह के लिए, टीजीटी पीजीटी में STET paper one, STET paper two देता है। आंकड़ा कहता है कि बीस परसेंट बच्चों का और एस्टेट पास नहीं। क्यों? क्योंकि वो सभी वो कायर टाइप के बच्चे थे जो ये बात कहते थे कि भर्ती नहीं आएगी तो सरकारी नौकरी कैसे लगेगी। अरे आप लोगों को नौकरी लेनी है तो आप लोग अपनी तैयारी मजबूत करिए ना। CTET में बढ़िया एक सौ दस प्लस नंबर, एक सौ बीस प्लस नंबर ला करके अपने CTET का पेपर पास करके बैठिए और आगे के लिए तैयारी करते रहिए, अपने सब्जेक्ट को पढ़ते रहिए। भैया भर्ती तो आएगी ना, ऐसा थोड़ी ना कि भर्ती जीवन में कभी नहीं आएगी। और यह एकदम से अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मान लेते हैं कि अगले दो महीने के बाद अगर भर्ती आ जाएगी तो क्या आप एकदम से पेपर को पास कर लोगे? इतना बड़ा कंपटीशन है। हम ये बात तो मान रहे हैं ना कि सरकार तो भाई इस वक्त बिल्कुल किसी काम की नहीं है गवर्नमेंट, ये वर्तमान सरकार बिल्कुल शिक्षा को लेकर के बर्बाद करके रख देगी भाई साहब, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन अब मजबूरी बात यह है कि आप क्या करेंगे, सरकार से आप लड़ नहीं सकते ना, अब आप कोई सरकार लड़ नहीं सकते, आप क्या कर सकते हैं, अपने आप को मजबूत कर सकते हैं। तो मैं तो बस इतना ही मोटिवेशन आपको देख सकता हूं, दे सकता हूं एक भाई के नाते, बाकी जो आपको करना भाई आप करेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं। दिल्ली सल्तनत के शासकों के वंश को सही कालानुक्रम में व्यवस्थित करिए, ध्यान रखना, ठीक है भैया। आगे बात करेंगे तुर्की शासक, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश। तो सबसे पहले क्या हुई है ध्यान रखना, तो सबसे पहले कौन आया ध्यान रखना, तो सबसे पहले तुर्की शासक मतलब गुलाम वंश वाले ना, उसके बाद खिलजी वंश, उसके बाद तुगलक, सैयद। एक दो तीन चार कहाँ है भैया, एक दो तीन चार ये रहा, एक दो तीन चार ये रहा। इस बात को ध्यान रखना, इस बात को समझने की कोशिश करना, ठीक है भैया। बताओ भैया, CTET ही चल जाएगा भाई हर जगह, ठीक है। भर्ती और भी जगह आएंगी, बस आप लोग अपनी पढ़ाई करते रहिए। कैसे जरा ध्यान से समझो। यहाँ पे राजपूत वंश, दिल्ली पर, दिल्ली की अगर बात करेंगे, दिल्ली के शासक की अगर बात करेंगे तो दिल्ली पे शुरुआत में राजपूत वंश का शासन था, ध्यान रखना, है ना। फिर बाद में तोमर राजपूत आ गए, तोमर राजपूत, तोमर राजपूत आ गए, और ये तोमर राजपूत रहे थे ग्यारह सौ पैंसठ तक, ध्यान रखना। तोमरों में ग्यारह सौ तीस से ग्यारह सौ पैंतालीस तक रहा अनंगपाल तोमर, और इसी अनंगपाल तोमर को कहा था दिल्ली का संस्थापक।
दिल्ली का संस्थापक। तो अगर आपसे सवाल पूछा जा रहा है कि दिल्ली का संस्थापक किसको कहा जाएगा, तो दिल्ली का संस्थापक अनंगपाल तोमर को कहा जाएगा। दिल्ली का संस्थापक अनंगपाल तोमर को कहा जाएगा, इस बात को ध्यान रखना। अनंगपाल तोमर से फिर दिल्ली पर कब्जा हो गया चौहानों का ग्यारह सौ पैंसठ में ही, और ग्यारह सौ पैंसठ से ग्यारह सौ बानवे तक चौहानों का कब्जा रहा। और ग्यारह सौ पैंसठ से ग्यारह सौ बानवे में चौहानों के बीच में भी एक प्रतापी चौहान हुआ जिसका नाम था पृथ्वीराज चौहान, जिसने ग्यारह सौ पचहत्तर से ग्यारह सौ बानवे तक दिल्ली पर शासन किया, ध्यान रखना। लेकिन यहाँ पे इन सब की राजधानी चौहानों में, विशेष तौर से बात करेंगे, चौहानों में इनकी राजधानी अजमेर रही थी राजस्थान में, ना कि दिल्ली। दिल्ली इनके अधिकार क्षेत्र में थी, लेकिन राजधानी इनकी अजमेर थी, ध्यान रखना। बाद में फिर बाद में फिर ध्यान रखना, मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को पराजित कर दिया ग्यारह सौ बानवे में, गद्दी पर बैठ गया और प्रारंभिक तुर्की शासक की स्थापना की, ध्यान रखना। गौरी के बाद, मोहम्मद गौरी के बाद उसका दास कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली सल्तनत की स्थापना की बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे तक। प्रारंभिक तुर्की शासक रहे, क्योंकि इनका संबंध तुर्क से था, इसलिए इसको तुर्की शासक कहते हैं। इसमें कुतुबुद्दीन ऐबक, शमसुद्दीन इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान, गयासुद्दीन बलबन। वैसे तो इसमें ग्यारह शासक हुए थे, लेकिन अब ग्यारह शासक हमको पढ़ने की जरूरत आपको इतना नहीं है, ध्यान रखना। कुतुबुद्दीन ऐबक बारह सौ छह से बारह सौ दस तक रहा, शमसुद्दीन इल्तुतमिश बारह सौ दस से बारह सौ छत्तीस तक रहा, रजिया सुल्तान बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस तक रहा, गयासुद्दीन बलबन बारह सौ छियासठ से बारह सौ सतासी के बीच रहा। इतना चीजें आप चीजों को समझ लीजिए, इतना चीजों को आप चीजों को समझ लीजिए, ध्यान रखना, ठीक है। प्रारंभिक तुर्की शासक। उसके बाद बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस तक रहा खलजी या खिलजी, एक ही बात है, खलजी या खिलजी, जिसमें जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी और एक और आता मुबारक शाह खिलजी, वो भी रहते, ध्यान रखना। एनसीईआरटी में कम डेटा होता है, फैक्ट नहीं पढ़ने ना। एनसीईआरटी में एनसीएफ क्या है, बालक को फैक्ट से उठा करके कॉन्सेप्ट की तरफ लेकर के जाना है, किताब की दुनिया से उठा करके एकदम उसके एप्लीकेशन वाली चीजों में लेके जाना है, जो जिसके जीवन में कुछ हेल्प करे। उसका तुगलक वंश तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह तक, फिर उसमें ये रहे चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक, फिर इसमें क्या रहा भैया, सैयद वंश रहा। उसके बाद फिर लोधी वंश रहा चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक, ठीक है भैया। तो इस तरीके से ध्यान रखना पूरी की पूरी दिल्ली सल्तनत रही, इसकी वजह से पूरी की पूरी फिर ये दिल्ली सल्तनत ध्यान रखना। अब ये दूसरा क्वेश्चन है, अब ये दूसरा क्वेश्चन है, इसका जवाब आप लोग ऑफलाइन में कमेंट करके दीजिएगा। आज के सेशन को यहीं पर रोकेंगे। दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत गैरिसन शहर का निर्माण किसके लिए किया जाता था? गैरिसन शहर का निर्माण किसके लिए किया जाता था? पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा, चौथा, पांचवा। इस ऑप्शन का आप लोग जवाब दीजिएगा और कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। चलो तो आज के सेशन को हम लोग फिर यहीं पर रोकेंगे, ध्यान रखना। आज के सेशन को हम लोग यहीं पर रोकेंगे। फिर भी बस इतना कह रहा हूँ, हैवी डिस्काउंट चल रहा है, सेवन सेवन नाइन का कोर्स है, मैं ही अकेला पढ़ा रहा हूँ, सौ से भी ज्यादा घंटे पढ़ाऊंगा। टोटल लाइव बैच है मेरा, ब्रह्मास्त्र लाइव बैच है, ठीक है। CTET पास करना बेहद जरूरी है, तो CTET के कोर्स को खरीद लीजिए। रोजाना दो से तीन पेड क्लास चलती है। कल फिर से आपसे मुलाकात करेंगे। आज चालीस मिनट क्लास हुई है, उसके कारण ये भयंकर गर्मी पड़ रही है, अभी भी आप देख रहे हो पसीना आ रखा है, एकदम लाइट आ नहीं रही है, इन्वर्टर से क्लास, फिर भी मैंने आपको चालीस मिनट पढ़ा दिया। बहुत बहुत धन्यवाद। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्ते, नमस्कार, राम राम, राधे राधे। ऑफलाइन कमेंट करके प्रश्न का जवाब।